मेरे प्यारे विद्यार्थियों, उत्कर्ष परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। सभी को गुड आफ्टरनून। सुतार साहब, सवाई साहब, तुलसी जी, जगदीश जी, सभी का हार्दिक अभिनंदन। चलिए हम शुरू करेंगे आज का जो टॉपिक है। हमने लास्ट वीडियो में क्या पढ़ा था? हमने नमक सत्याग्रह के बारे में, नमक सत्याग्रह के बारे में नहीं, नमक सत्याग्रह तो आज शुरू करूंगी। उससे पहले मैंने आपको क्या पढ़ाया? गांधी जी ने जो सब हमने देखा, गांधी जी ने स्वतंत्रता दिवस मनाने की बात कही, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछूंगी। पहले तो जो कल की क्लास पढ़ी थी आपने, उसको ढंग से पढ़ा कि नहीं पढ़ा बताओ। बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना कल आपको बताई थी, वह था लाहौर अधिवेशन। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब आयोजित किया गया था? लाहौर अधिवेशन, और उसकी खास बातें क्या थी, क्या आपको याद है? लाहौर अधिवेशन के बारे में हमने लास्ट वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट बातें करी थी। लाहौर अधिवेशन कब हुआ, इसकी खास बात क्या थी, इसमें क्या चीज हमने मनाने की जो है घोषणा करी कि हम इसको मनाएंगे और इस प्रकार से मनाएंगे, याद है तो फटाफट से बताओ। यस लिख रहे हैं आप सभी, तो बताओ लाहौर अधिवेशन पर मैंने इतना बल क्यों दिया? क्योंकि बहुत ज्यादा बार लाहौर अधिवेशन आपके एग्जाम में पूछते हैं। कांग्रेस ने एक अधिवेशन आयोजित किया था लाहौर का। यस सुखप्रीत, एक्सीलेंट आंसर बच्चा। रोहित जी, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस कांग्रेस का, कांग्रेस जो है उसका लाहौर में अधिवेशन आयोजित किया। और इसमें किस बात की मांग रख दी थी कि बस हम इससे कम या ज्यादा तो कुछ लेंगे ही नहीं। क्या कहा गया लाहौर अधिवेशन में, जो एक स्टेटमेंट बताया था मैंने आपको, और इसकी अध्यक्षता किसने करी यह भी बताओ फटाफट से। मैंने आपसे एक और बात बताई थी, इसकी अध्यक्षता, उस अध्यक्षता में भी खासियत थी। जो अध्यक्षता हमने करी थी उस अध्यक्षता में भी खासियत थी। वो खासियत क्या थी? हाँ, पूर्ण स्वराज की मांग, बिल्कुल एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया। क्या खास बात थी इसमें? खास बात यह थी कि हमने कह दिया हम पूर्ण स्वराज के अतिरिक्त किसी बात से अब हम जो है खुश नहीं होंगे, अब हम लेंगे तो पूरा स्वराज लेंगे, आधा नहीं लेंगे। आधी अधूरी जो अंग्रेज हमें दे रहे थे हम उससे संतुष्ट नहीं होंगे। बताओ इसके अध्यक्ष कौन थे? बहुत खास आदमी है, बहुत खास व्यक्तित्व है, जो आगे भावी जो भविष्य होगा भारत का उसको भी संभालेंगे। यस, बहुत बढ़िया सुखराम जी, सुखाराम जी बिल्कुल ठीक लिखा है। सवाई बेटा, गोपाल जी, नेहा जी, यस बिल्कुल ठीक है। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, अशोक जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और खास चीज क्या? यस, स्वतंत्रता दिवस, पहला स्वतंत्रता दिवस जो है कब मनाया गया? बहुत बड़े बड़े कंपटीशन एग्जामों में पूछते हैं। इसकी अध्यक्षता किसने करी? भाई पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने करी थी, और यह युवा पीढ़ी थी जवाहरलाल नेहरू। और सबसे खास बात क्या थी कि अब इस प्रकार से कांग्रेस का नेतृत्व जो है युवा पीढ़ी के हाथ में आया। युवा यानी गर्म एकदम, स्वतंत्रता तो लेना ही लेना है, पूर्ण स्वराज तो हमें लेना ही लेना है। और इसी के साथ क्या मनाने की घोषणा की थी? प्रथम स्वतंत्रता जो दिवस है वह मनाने की कब घोषणा करी थी भाई? हम कब की बात कर रहे हैं? दिसंबर स्वतंत्रता दिवस दिसंबर में हम आ चुके हैं, तो दिसंबर के आगे तो महीना होगा नहीं, तो अगर हम दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कोई प्लानिंग करेंगे तो जनवरी में ही होगी ना वो चीज, तो ऐसे याद रखना जनवरी 1930 और डेट 26 जनवरी। आपने रितेश साहब बिल्कुल ठीक लिखा है, 26 जनवरी 1930 को हम क्या देखते हैं, पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। अब इस स्वतंत्रता दिवस को गांधी जी ने बता दिया था कैसे मनाएंगे, सभी एक साथ मनाएंगे, दिन भर सबसे पहले झंडा फहराएंगे, राष्ट्रगान गाएंगे, देशभक्ति के गीत गाएंगे, फिर अछूतों के उद्धार के लिए, शराब की बंदी के लिए बहुत सारे हम कार्यक्रम करेंगे। यह कहा, एक प्रतिज्ञा दिलवाई थी गांधी जी ने, क्या कोई बता सकता है क्या? हाँ, डोमिनियन स्टेट की घोषणा करी थी, लेकिन हमने कह दिया हम डोमिनियन स्टेट नहीं लेंगे, बिल्कुल ठीक लिखा। एक गांधी जी ने एक प्रतिज्ञा करवाई थी सबसे कि हम सब एक प्रतिज्ञा करेंगे। आप स्कूल जाते हो, स्कूल में प्रतिज्ञा होती है ना, भारत हमारा देश है, हम सब भारत के नागरिक हैं, हम प्रतिज्ञा करते हैं भारत के लिए। उस समय गांधी जी ने सबको एक प्रतिज्ञा करवाई थी। काजल नमस्कार बच्चा, बता सकते हो वह प्रतिज्ञा क्या थी? खुशी बेटा जय हिंद बच्चा। आ, एक चीज बताई थी आपको कि गांधी जी ने कहा हम सब प्रतिज्ञा लेंगे। क्या प्रतिज्ञा लेंगे? गुजरात में है बारदोली, बारदोली कहां पर है? गुजरात में है, जहां पर किसान सत्याग्रह 1928 में हुआ था, जो बहुत बार एग्जाम में पूछते हैं। 1928 में ही साइमन है और 1928 में ही जो है बारदोली है। गांधी जी ने प्रतिज्ञा ली थी, स्वतंत्रता हर व्यक्ति का अधिकार है, हर व्यक्ति स्वतंत्रता का लाभ उठा सकता है, कोई भी उसे गुलाम नहीं बना सकता, और हर व्यक्ति को अपनी मेहनत का फल प्राप्त करने का अधिकार है, यह ध्यान रखना है। दो चीज गांधी जी ने कही थी, अगर कोई सरकार इसको आपसे छीनने की कोशिश करती है तो उस सरकार को भी हम जो है बदल सकते हैं। यह गांधी जी ने प्रतिज्ञा जो है ली थी, प्रतिज्ञा करवाई थी हम सबसे कि हम क्या कर सकते हैं, उस सरकार को बदल सकते हैं जो सरकार हमारी इच्छाओं की पालना न करे, जो हमें गुलाम बना दे, जो हमें हमारी मेहनत का फल न दे। यह प्रतिज्ञा गांधी जी ने करवाने की बात की थी। यस रोहित बच्चा बिल्कुल ठीक लिखा है, स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। यस अशोक बच्चा बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल सही लिखा है। चलो कुछ क्वेश्चंस लेकर आई हूं, सबसे पहले उन क्वेश्चंस के जवाब दो, भूले तो नहीं। चैप्टर जो सबसे पहले पढ़ाया था एक वीक पहले, याद है क्या? ये सारी चीजें हमने पढ़ ली है। गुलामी को हटाना है, या स्नेहा गुलामी को हटाना है, चरखा चलाएंगे, खादी बनाएंगे, यह तो रचनात्मक कार्यक्रम थे। रितेश जी आपने लिखा है, हाँ ठीक है, लेकिन जो प्रतिज्ञा थी, प्रतिज्ञा यानी हम इस इसके प्रण लेते हैं, हम अब ये वादा करते हैं, सभी मिलकर कसम खाते हैं कि अब हम क्या करेंगे, पूर्ण स्वतंत्रता को प्राप्त करेंगे। ऐसी सरकार जो हमें हमारी मेहनत का फल न लेने दे उसको हम बदल देंगे, हमारे पास अधिकार है इसको बदलने का, यह प्रतिज्ञा थी। यस ऋतिक बेटा आपने बिल्कुल सही, यादव साहब आपने बिल्कुल सही लिखा है।
चलो अब बात करते हैं 1915 से पहले कांग्रेस के उदारवादी नेता कौन थे? आंसर दे दिया है सोफिया ने सबसे पहले, स्वरूप जी बहुत बढ़िया, गोपाल जी यस, नाइन्थ का आपने बी आंसर दिया है। मोहम्मद अली जिन्ना और गोपाल कृष्ण गोखले जो साहब थे वह कौन थे? देखो बाल गंगाधर तिलक, फिर यहाँ पर ये उदारवादी नहीं आएंगे। लाल बाल पाल तो आप सभी जानते ही हैं, यहाँ पर भी बाल का नाम आ गया तो यह भी राइट नहीं होगा। मोहम्मद अली जिन्ना और गोपाल कृष्ण गोखले। उदारवादी जो थे वो किसके समर्थक थे, क्या चाहते थे? ये उदारवादी का मतलब क्या है? उदारवादी चाहते थे धीरे धीरे हम सरकार से अनुनय विनय करें, उन्हें हम एप्लीकेशन लिख कर दें, छोटी छोटी बातें हम उनसे मनवाएं। इस प्रकार से उदारवादी और उग्रवादी में बड़ा अंतर है, यह ध्यान रखना है। उदारवादी ने क्या कहा? उदारवादी चाहते थे कि धीरे धीरे हम क्रमिक रूप से प्रयास करें और आगे बढ़े। तो राइट आंसर आप सभी ने बी दे दिया है, बिल्कुल ठीक है। फरवरी 1916 में जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का समारोह था उसमें गांधी जी को बुलाया गया था। क्यों बुलाया गया था? गांधी जी जननेता थे, गांधी जी राष्ट्रपिता थे, गांधी जी महाराज थे, महात्मा थे। बताओ क्या कारण था? यस अशोक बिल्कुल ठीक है, धीरे धीरे क्रमिक परिवर्तन। अरविंद साहब, प्रीत साहब, विष्णु एक्सेलेंट आंसर, नेहा बेटा, काजल जी, सोफिया जी एकदम ठीक है। रुपेश अब आपको बताना है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, देखो यहां पर ये टाइम भी पूछ सकते हैं, यह टाइम भी आपसे पूछ सकते हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जहां गांधी जी की प्रथम सार्वजनिक उपस्थिति, मैडम ये प्लान लाइब्रेरी में देख सकते हैं, लाइब्रेरी में देख सकते हैं क्या? देखो हाँ देख सकते हो, लाइब्रेरी में देख सकते हो। फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का उद्घाटन समारोह और यह गांधी जी की प्रथम सार्वजनिक उपस्थिति थी। यह ध्यान रखना, क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लेते हैं, गांधी जी की प्रथम सार्वजनिक उपस्थिति कब हुई थी? तब भी आपको आंसर ध्यान रखना है। गांधी जी पहली बार, इसका मतलब क्या है, पहली बार गांधी जी भारत के सामने कुछ बोलेंगे। क्या आंसर दिया है आपने? 11th का बी आंसर दिया है, दक्षिण अफ्रीका में। यस बिल्कुल ठीक लिखा है आपने कि वास्तव में गांधी जी को इसलिए नहीं बुलाया कि सभी जानते हैं उनको राष्ट्रपिता के रूप में नहीं जानते अभी, तो अब होगा आंदोलन में, अब भाग लेंगे। चंपारण है, खेड़ा है, यह सब। कोर्स में क्या डिलीट हुआ है? नाइन्थ चैप्टर जो आपका पुराना था वह डिलीट हो गया और इसी के साथ ट्वेल्थ चैप्टर औपनिवेशिक शहर और फोर्टीन जो विभाजन है वह डिलीट हो गया है। ओके, और बताओ कैसे देखे, लाइब्रेरी में देखना है आपको। चलो और बताओ इस क्वेश्चन का, गांधी जी ने अमीर वर्ग को आड़े हाथों लिया। यस रोहित बिल्कुल ठीक लिखा आपने, बहुत ही शानदार। इस एक लाइन से आपको अगर एक क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन आएगा, आप पूरा समझ चुके हो, बहुत अच्छे से जो है उसको कर सकते हो। ट्वेल्थ क्वेश्चन का भी आंसर आ गया है बी, गांधी जी की पहली महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपस्थिति बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन पर। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में एक महिला उपस्थित थी, वह महिला कौन थी और उस महिला ने क्या कार्य किया था? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना में मदन मोहन मालवीय साहब और एनी बेसेंट का बहुत बड़ा योगदान जो है रहा। दोनों के प्रयत्नों की वजह से ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, और भी बहुत सारे लोग थे जिन्होंने धन दिया, राष्ट्रवादी जिसे हम कहेंगे, जो खूब सारे लोग थे जिन्होंने धन दिया था। तो यहां पर ध्यान रखना, एनी बेसेंट जो है वह महिला उपस्थित थी। 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का उद्घाटन हुआ।
गांधी जी ने किसकी ओर ध्यान नहीं देने के लिए विशिष्ट वर्ग को आड़े हाथों लिया था? अभी एक बच्चे ने बहुत अच्छा कमेंट दिया था, उसमें उस, इस क्वेश्चन का आंसर था। आज नया हूं, ओके, स्वागत है बच्चा आपका। देखो एक क्वेश्चन जो एक स्टेटमेंट एक बच्चे ने अभी लिखा था और उसमें उसने इस क्वेश्चन का आंसर पहले ही दे दिया था। क्वेश्चन यह है, फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का जो उद्घाटन समारोह हुआ था, गांधी जी ने क्या कहा, किसकी ओर ध्यान नहीं दिया, इसीलिए गांधी जी बहुत नाराज होते हैं और आलोचना करते हैं। हाँ, क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर आ गया है, मोना जी ने दे दिया डी। हाँ, शांति जी, इर, ईरान, इरफान जी, सुथार साहब, दीप शिखा 13 पर है अभी, दीप शिखा, काजल, रितेश जी, अमनदीप जी, नेहा, नेहा ने हाँ सब सही आंसर क्या है? यस, किसानों की तरफ ध्यान नहीं दी, दीपशिखा ने सही आंसर दिया है, बिल्कुल ठीक है। रोहित बच्चा बिल्कुल ठीक है, 14 का आंसर ऑप्शन डी होगा, विवेक ने लिखा है, बिल्कुल ठीक लिखा है विवेक। चलो आगे चलते हैं। दिसंबर 1916 कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ? क्या खास घटना है इसलिए मैंने ये क्वेश्चन डाला, यह भी बताना। क्या पूछ रही हूँ सवाई बेटा, प्रशांत जी, रितेश जी, रुपेश जी, बिल्कुल ठीक आंसर है, लेट नहीं होना है टाइम पे शांति जी। चलो अब बताना है आपको, हाँ किसानों की ओर ध्यान नहीं दिया था खुशी, बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन है मेरा, दिसंबर 1916 में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ, यह भी बताओ, और इसका क्या महत्व है, इसका हमारे जीवन में या किसी व्यक्ति के जीवन में क्या महत्व है। ये आंदोलन वाला, ये अधिवेशन का मैंने क्वेश्चन क्यों दिया, ऐसी क्या खास घटना थी जो हमने इस आंदोलन के बारे में लिखा है। नागपुर गलत है, रोहित का सही आंसर है question number, yes RP Singh साहब बिल्कुल ठीक आंसर दिया है। हाँ जल्दी से बताओ क्या आंसर है क्वेश्चन नंबर 15 का लखनऊ में। एक क्वेश्चन और पूछा मैंने, उसका भी आंसर दीजिए जगदीश जी। हाँ बिल्कुल ठीक है, 15 क्वेश्चन नंबर जो है वह बिल्कुल ठीक है। आ, ऐसा क्या घटना थी जो मैंने इसका क्वेश्चन आपसे पूछा? अहमदाबाद सत्याग्रह, अब तीन जगह है, चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद, लेकिन क्वेश्चन ये बोर्ड एग्जाम में पूछा जा रहा है, हाँ कि इसमें, हाँ यहाँ बिहार ये नहीं पूछ रही, उन्हें एक व्यक्ति मिला था। यस, दीप शिखा ने एकदम सही समझा जो मैंने पूछा आपसे। दीप शिखा एक अकेली बच्ची है जिसने जवाब दिया है। 15 का ए आंसर सही है, यह तो ठीक है, लेकिन खास घटना क्या थी यह बताना है। राजनगर, हाँ बिहार ये नहीं पूछ रही मैं। Rajkumar Shukla, yes Neha excellent answer, बिल्कुल ठीक है। एक किसान था राजकुमार शुक्ला जो पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन उसने गांधी जी को इतना, इतनी बार आग्रह किया, प्लीज गांधी जी चलो, प्लीज गांधी जी चंपारण चलो, देखो तो सही हमारे वहां पर कितनी मुश्किल है लोगों के साथ, कितनी अंग्रेजों ने हालत खराब कर रखी है। गांधी जी ने कहा ठीक है, मैं जब राउंड लगाऊंगा इंडिया का तब वहां पर जो नंबर आएगा तब तुम्हारा देख लेंगे, लेकिन वह नहीं माना, गांधी जी के पीछे पीछे चला गया। गांधी जी साबरमती आश्रम तक पहुंचे, वो आश्रम तक पहुंच गया। इतना कोई आपको चार बार कहेगा तब हाँ बिल्कुल रोहित बेटा गांधी जी चंपारण गए थे, एक्सीलेंट। राजकुमार शुक्ला, रोहित जी बिल्कुल ठीक है।
अहमदाबाद सत्याग्रह क्या था? नील, अब आप ऐसा करो मुझे इन सभी का आंसर बताओ। कहां पर नील उत्पादन के किसानों के प्रति कठोर व्यवहार हो रहा था, कपड़े की मिलों में श्रम विवाद, और इसका आंसर कैसे दोगे? ए लिखो, उसके आगे क्या हुआ था, कहां पे, बी में कहां पे और सी में कहां पे। क्वेश्चन आपका कोई भी पूछ सकता है। सिक्सटीन का क्वेश्चन आपने आंसर दे दिया है बी, बिल्कुल ठीक है। चलो सिक्सटीन का बी हो गया। अब मुझे बताओ ये जगह कहां पर, ये घटना कहां हुई और ये घटना कहां हुई। ए के आगे लिखकर बताओ और सी के आगे लिखकर बताओ कि ए जो स्थान, ए जो घटना है वह किस स्थान पर हुई, सी जो घटना है वह किस स्थान पर हुई। किसान ने कहा, बिल्कुल शांति बेटा, बिल्कुल ठीक है। हनुमान सिंह जी, रितेश जी सिक्सटीन का B, RP Singh ji A Bihar, A Bihar, yes RP Singh ji जो मैंने पूछा बिल्कुल ठीक आंसर दे दिया है। ए बिहार है और बिहार चंपारण, बिल्कुल ठीक है, बिहार है और चंपारण, बिल्कुल ठीक है। यहां पर हम देखते हैं कि क्या घटना हुई थी चंपारण के अंदर, चंपारण में नील की खेती के लिए जबरदस्ती। अब सी बताओ, सी जो है फसल कहां पर चौपट हुई थी, फसल चौपट जो है वह कहां पर हुई थी? आरपी सिंह जी एक्सीलेंट, बिल्कुल ठीक है। खेड़ा, यस रोहित बिल्कुल ठीक लिखा है बच्चा, चंपारण अहमदाबाद खेड़ा, यस एक्सीलेंट, बिल्कुल ठीक है। सारी घटना ये इस तरीके से बोर्ड एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ध्यान रखना है आपको, बोर्ड एग्जाम में पूछ सकते हैं। अहमदाबाद सत्याग्रह का कारण तो क्या था, कपड़े, ये तीनों अलग अलग ध्यान रखने। बिल्कुल ठीक आंसर दिया है, ए चंपारण है, बिहार में है, सोलह सी का खेड़ा सत्याग्रह, यस बिल्कुल ठीक है। सी के समय फसल चौपट कहाँ हुई थी, खेड़ा में हुई थी और इसीलिए सत्याग्रह। ये क्वेश्चन आपने सभी ने बता ही दिया है फसल चौपट होने पर, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा खेड़ा। और किसकी अध्यक्षता में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था, रॉलेट एक्ट क्या था पहले तो मुझे यह बताओ। क्वेश्चन यहां पर यह पूछा है कौन सा व्यक्ति था जो हेड था और उस समय रॉलेट एक्ट पारित हुआ, और यह भी बताओ ये रॉलेट एक्ट ऐसा क्या है जो मैंने इसका क्वेश्चन बना दिया, क्या कोई खास चीज है क्या, और किस व्यक्ति के जीवन में इसकी वजह से बहुत बड़ा परिवर्तन आया है, यह भी बताओ। हाँ सी खेड़ा, ए बिहार, बिल्कुल ठीक है। सवाई जी, इरफान जी, हाँ राजन सिंह जी बिल्कुल ठीक है, तुलसी जी, अरविंद जी बिल्कुल ठीक है। अब हम, हम बात कर रहे हैं एक व्यक्ति है जिसकी अध्यक्षता में रॉलेट एक्ट, रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ पहले तो यह बताओ। रॉलेट एक्ट लगा कब था? वास्तव में अंग्रेजों ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय कुछ बातें, कुछ बंधन हम पर लगा दिए थे। क्या कोई बच्चा मुझे बता सकता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब हुआ? यस, बहुत बढ़िया खुशी। बिना अपील बिना दलील के व्यक्ति को जेल में डालना, इसी को यह क्वेश्चन जो है बहुत बार पूछा हुआ है, इसी को काला कानून कहते हैं। ध्यान रखना, इसी को काला कानून कहा गया है, जिसमें कहा कि ना तो कोई अपील कर सकेगा बिना अपील के, बिना दलील के। बहुत बढ़िया आंसर दिया, बहुत शानदार, बिना दलील और बिना वकील के किसी भी व्यक्ति को जेल में डाला जा सकता है, बिना अपील, बिना दलील और बिना वकील। और इसी के साथ साथ यह भी कह दिया था कि कोई तरह का कुछ भी प्रकाशन जो है आप नहीं कर सकते जिससे कि सरकार के खिलाफ आप लोगों को भड़का दो, तो प्रेस पर प्रतिबंध लगाने की जो बात है वह कही गई थी। इसमें क्या कहा गया था कि प्रेस पर भी प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। और यह सिडनी साहब की अध्यक्षता में पारित कर दिया गया। अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया भाई 1914 से। हमने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आपने लिख दिया 1914 से 18 फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चला, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया। पोकर साहब, अरविंद साहब, नेहा जी, जगदीश जी, बिल्कुल ठीक है। सवाई बेटा 1914 से 18 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, निशा जी बिल्कुल ठीक लिखा है ना। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है, हाँ बिना अपील के डाल देते थे दीपशिखा, बिल्कुल ठीक लिखा अशोक जी। और प्रेस पर भी प्रतिबंध था, यस नरेश जी बिल्कुल ठीक लिखा आपने, है ना। लेकिन यहां पर उसके पश्चात ये तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था तो इसको हमने ठीक मान लिया, जैसे सुखाराम जी लिख रहे हैं 1914 से 18, हाँ ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, चलो वर्ल्ड वॉर चल रहा है और उस समय सरकार प्रतिबंध लगा रही है तो ठीक है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद अब इसकी क्या आवश्यकता है, कोई आवश्यकता नहीं है। इसका मतलब तो सीधा सीधा हमें बंधन में डालना यही हुआ ना। 1919 में इसकी आवश्यकता नहीं थी, लेकिन फिर भी सर सिडनी जो थे रॉलेट, सर सिडनी रॉलेट नाम है व्यक्ति का, सिडनी रॉलेट जो है हेड थे और उन्होंने इसको पारित कर दिया। इसी वजह से बहुत ज्यादा किसी व्यक्ति को गुस्सा आया और उस व्यक्ति ने देशव्यापी आंदोलन किया था। उस व्यक्ति का नाम बताओ। हाँ पंजाब सबसे ज्यादा थे, हाँ बिल्कुल ठीक लिखा है आपने। चलो आगे चलते, जलियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? बंबई में, मद्रास में, अमृतसर में, पुणे में। और मुझे यह भी बताओ जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, कहां भी बताओ, इसमें भी पूरा लिखकर बताना, जो भी स्थान आप बता रहे हो वो कहां पर है यह भी बताओ। और इसी के साथ साथ यह भी बताओ कि जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है कब हुआ था, उसका टाइम जो है उसकी डेट बता सकते हो तो वह भी बताओ। चलो नहीं तो मंथ बता दो आपकी बुक में। यस महात्मा गांधी, सुथार साहब बिल्कुल ठीक है, महात्मा गांधी जी, रोहित जी बिल्कुल ठीक है, गांधी जी, गांधी जी के जो है हम देखते हैं कि गांधी जी के हाथ में अब एक ऐसा मुद्दा आया जिससे वो देशव्यापी आंदोलन को खड़ा कर सकते थे। क्या गांधी जी की वजह से देशव्यापी आंदोलन का आह्वान हुआ? यस हुआ। गांधी जी ने देशव्यापी हड़ताल की बात कही और पूरा जनजीवन रुक गया, एकदम से ऐसा सब हड़ताल पर चले गए और अंग्रेज बहुत घबरा गए थे। और इसी वजह से पंजाब, यस किसने, खुशी ने एक्सीलेंट आंसर दिया, नरेश बेटा बहुत बढ़िया। 13 अप्रैल 1919, यस बिल्कुल ठीक है, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। कहां पर हुआ? पंजाब में, अमृतसर में। यस नेहा, अमृतसर कहां पर है? अमृतसर पंजाब के अंदर है, जहां पर जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। काला विधेयक किसे कहते हैं, यह अभी पढ़ लिया हमने, रॉलेट एक्ट को काला विधेयक कहते हैं। चलो अब हम बात करते हैं आज के टॉपिक की। गांधी जी गिरफ्तार, यस गांधी जी गिरफ्तार हो गए थे। चलो अब, हाँ नहीं रोज नहीं होगी, दो दिन हिस्ट्री, दो दिन पॉलिटी, दो दिन ज्योग्राफी, ऐसे आपकी क्लासेस जो है चलती रहेगी। चलो अब हम बात करते हैं किसके बारे में। गांधी जी ने नमक सत्याग्रह की घोषणा कब की? जब हमने प्रथम स्वतंत्रता दिवस मनाया, यानी 26 जनवरी 1930। 26 जनवरी 1930 पे वापस आ जाओ जहां लास्ट मैंने कल आपको छोड़ा था। 26 जनवरी 1930 हमने क्या कर दिया? स्वतंत्रता दिवस मनाया, है ना। स्वतंत्रता दिवस मनाने के तुरंत बाद, स्वतंत्रता दिवस मना लिया, मनाया और उसके तुरंत बाद गांधी जी ने क्या कह दिया? तुरंत बाद जो है तुरंत बाद गांधी जी ने क्या कहा कि मैं नमक सत्याग्रह करूंगा। क्या है यह नमक सत्याग्रह, क्यों किया गांधी जी ने, ऐसा क्या हो गया नमक सत्याग्रह करना पड़ा गांधी जी को? तो इस बात को समझोगे। अंग्रेजी सरकार जो है उसने बहुत सारे घृणित कानून लगा दिए। अंग्रेजी सरकार जो भारत पर अधिकार कर चुकी थी, उस अंग्रेजी सरकार ने बहुत सारे घृणित कानून, यानी बहुत खराब गलत कानून जो है थोप दिए। बहुत सारे क्या लगा दिए, घृणित कानून जो है वो अप्लाई कर दिए। किस पर? भारत पर, ब्रिटिश भारत पर। कहां पर? भारत पर बहुत सारे घृणित कानून लगा दिए। उसी में से एक कानून क्या था, उसी में से एक कानून था नमक पर बहुत ज्यादा टैक्स लगा दिया। क्या करा था, देखो ये गांधी जी रवाना हो रहे, दांडी यात्रा है, मार्च 1930 से रवाना हुई। देखोगे समझोगे नमक सत्याग्रह जो है वह क्या है। वास्तव में नमक जो था वह क्या था, नमक एक ऐसी चीज है जो गरीब से गरीब व्यक्ति भी खाएगा और अमीर से अमीर व्यक्ति भी खाएगा। इसमें कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है कि जो नमक नहीं खाए। सभी के सभी के घरों के अंदर, सभी के घर के अंदर एक अपरिहार्य वस्तु, आपकी बुक में एक शब्द दिया है अपरिहार्य। अपरिहार्य का मतलब जिसके बिना चल ही नहीं सकता। एक अपरिहार्य चीज है, अपरिहार्य है कि जिसके बिना तो रहा ही नहीं जा सकता। लेकिन सरकार ने क्या कर दिया, जो ब्रिटिश सरकार थी उसने इसके उत्पादन पर और इसके विक्रय पर दोनों पर रोक लगा दी। उत्पादन भी हम नहीं कर सकते और विक्रय दोनों पर क्या कर दी, रोक लगा दी। देखो जो आप आगे पढ़ोगे बहुत अच्छे से, नमक मणामण नमक यहां पर बनता था, नमक की कमी नहीं थी भारत में, खूब ज्यादा नमक जो है बनता था और उसको हम बहुत लाभ का सौदा नहीं मानते थे। लेकिन अंग्रेजों ने क्या कर दिया, नमक बिल्कुल कहीं पर नमक नहीं बनेगा, अपने व्यक्ति खड़े कर दिए सभी जगह पर, जासूस जो देखते थे कहीं पर भी नमक नहीं बनना चाहिए। अब नमक नहीं बनेगा तो खाना तो है ही है हमको, तो हम बाहर से लेंगे। वह यही तो चाहते थे। अंग्रेज क्या चाहते हैं कि अंग्रेज जो चाहते थे वह चाहते थे कि इंग्लैंड का जो नमक है, इंग्लैंड से बना हुआ जो नमक है, इंग्लैंड का नमक हम खरीदें, हम उसी को ऊंचे दामों पर खरीदें। इंग्लैंड का नमक जो है उसे हम क्या करें, ऊंचे दामों पर खरीदो, ऊंचे दामों पर खरीदो। कितना ऊंचा सोचकर बताओ, ऊंचे दाम पर खरीदो। एक मिनट कोई भी बच्चा मुझे सोच कर बताओ कि मान लो सौ रुपए का नमक होगा तो उनको अंग्रेज कितने रुपए में बेच रहे होंगे? आइडिया थोड़ा सा बताओ, कोई, कोई बच्चा सोच सकता है, सोचो। निधि एक बार सोच कर बताओ, प्रीत बेटा एक मिनट सोच कर बताओ कि किस प्रकार से कितना कोई व्यक्ति बढ़ा सकता है। सौ रुपए का नमक कितने रुपए में बेचा जा सकता है? 120, 130, 150? सोचकर एक जस्ट मैं आइडिया मांग रही हूं, रिजल्ट का मुझे पता नहीं है। एक बार आप सभी जने सोचकर अंदाज लगाकर बताओ मुझे कि मैडम हो सकता है अंग्रेजों ने 100 का नमक 200 में बेचा होगा, भाई डबल बेच लो, 100 का 110 में बेच लो, 120 में बेच लो, या हम यह सोच ले 150 में बेच लो। चलो एक बच्चे ने आंसर लिखा है हो सकता है 200 में, एक लिख रहा है 500 में, एक लिख रहा है 1000, एक विष्णु जो बच्चा है वह लिख रहा है 1000 रुपए में, राकेश 150 लिख रहा है। हाँ बताओ, आप सोचो, आइडिया लगाओ। सभी बच्चे जो है सभी को खुले रूप से मैं कह रही हूँ, सोचकर बताओ। सुथार साहब लिख रहे 200, प्रशांत लिख रहे 500, सागर लिख रहे हैं 1000 रुपए, है ना, हजार रुपए तक पहुंच गए आप, ठीक है। अब मैं बता रही हूं, उन्होंने, अंग्रेजों ने जो इस नमक को चौदह सौ रुपए में बेचा, चौदह सौ गुना करके बेचा, इतना महंगा नमक बेचा है उन्होंने। सौ रुपए का नमक जो है वह चौदह सौ में बिकेगा तो कैसे खरीदेगा एक गरीब व्यक्ति? इस प्रकार से उन्होंने ऐसा किया। और जिस नमक पर कर नहीं लगा सकती थी सरकार, उस नमक पर क्या कर देते थे, उस नमक को जो है नष्ट कर दिया जाता था। बताओ ये कहाँ का रूल हुआ? बहुत खराब बात हुई। देखो यहां पर मैं आपको बताती हूँ किस प्रकार से यहां बताया गया है कि बहुत चौदह, हम क्या देखते हैं, नमक का जो मूल्य है वह चौदह गुना कर दिया जाता था। कितना नमक का मूल्य? चौदह से गुणा कर दो उसको, जितना वो उसका रेट है उसको चौदह से मल्टीप्लाई कर दो। यस, यहां पर पता चलता है, गांधी जी ने लिखा है, प्रतिदिन जो सूचनाएं मिल रही है उससे पता चल रहा है नमक के कर को तैयार किया। ठीक है, टैक्स ले लो भाई, सौ रुपए का नमक एक रुपए दो रुपए टैक्स ले लो, लेकिन कितना गुना, चौदह गुना टैक्स लिया जा रहा था, जो कहीं पर भी माफ नहीं किया जा सकता। बहुत ही घृणित कानून, बहुत ही अलोकप्रिय कानून था और सारी जनता बहुत ज्यादा इससे दुखी थी। ध्यान रखना है कैसा कानून इसको कहेंगे, बहुत ही घृणित, जिससे घृणा हो, बहुत ही अलोकप्रिय कानून था, लोकप्रिय कानून। तो क्या हमने विरोध नहीं किया? देखो हम इतने सारे लोग थे ना, क्या गांधी जी का ही वेट कर रहे थे? क्या हम में इतनी ताकत नहीं थी हम विरोध नहीं कर सकते? हाँ, नहीं कर रहे थे। यही फर्क पड़ता है मोटिवेशन का। हम कहते हैं ना मोटिवेशन देते हैं तो क्या फर्क पड़ता है? अरे बहुत फर्क पड़ता है। आप लोग दूसरे की शिक्षा पर जल्दी से काम कर लेते हो, दुखी हो रही है पूरी इंडिया, दुखी हो रही है, लेकिन किसी ने इसके खिलाफ आंदोलन नहीं किया। लेकिन गांधी जी के कहने पर हजारों लाखों लोग इस आंदोलन में जुड़ गए। यह गांधी जी की कुशल समझदारी का प्रतीक था। बड़े-बड़े इंटरव्यू में आपसे पूछते हैं कि गांधी जी ने जो है नमक का चूज क्यों किया, क्या कारण था गांधी जी नमक सत्याग्रह करते हैं और कोई चीज, हल्दी का सत्याग्रह क्यों नहीं करा, मिर्ची का सत्याग्रह क्यों नहीं करा, वस्त्र का सत्याग्रह क्यों नहीं करा, नमक का ही क्यों करा? तो आपको यह ध्यान रखना है कि नमक कानून सबसे ज्यादा अलोकप्रिय कानून था, जनता सबसे ज्यादा दुखी हो रही थी। चौदह गुना, कितना चौदह गुना जो है उसके मूल्य के मल्टीप्लाई कर दो, इस रेट में नमक बिक रहा है, जबकि हमारे यहाँ खूब मणामण नमक सदियों से बन रहा था, उसके लिए हमें कोई सोचना ही नहीं पड़ता था। आज भी देखो नमक बहुत सस्ता होता है, किचन में जो भी चीजें हैं नमक सबसे सस्ता, और नमक बिना आप खाना ही नहीं खा सकते। मैं बिना मिर्ची की सब्जी बनाकर दूं आप आराम से खा लोगे, हल्दी नहीं डालूं चलेगा, धनिया नहीं डालूं चलेगा, नमक नहीं डालूं तो कैसे खाओगे? यानी वो तो आपको खरीदना ही पड़ेगा, चाहे वो सौ रुपए किलो हो चाहे चौदह सौ रुपए किलो हो, नमक तो आपको खरीद कर लाना ही पड़ेगा, उसके बिना आप खाना खा ही नहीं सकते, है ना। तो यहां पर जब नमक पर टैक्स लगाया तो असंतोष बहुत ज्यादा था, और यह गांधी जी की कुशल समझदारी का परिचय है कि उन्होंने क्या करा, जो असंतोष था ना उसको संगठित कर दिया। गांधी जी ने क्या करा, जो असंतोष था इसको संगठित कर दिया। संगठित क्यों करा गांधी जी ने नमक का चूज? तो आपको बताना है, जन असंतोष को संगठित करने के लिए गांधी जी ने नमक सत्याग्रह, नमक को चूज किया, हर व्यक्ति उसको यूज कर रहा है, हर व्यक्ति तकलीफ पा रहा है। यही सबसे शुरुआती दौर में फर्स्ट डे क्या पढ़ाया था, भारत गांधी जी आए उससे पहले भी नेशनलिज्म था, राष्ट्रवाद था, स्वराज जो है हमने पढ़ा, स्वदेशी आंदोलन चल रहा था, लाल बाल पाल उसके नेता थे, कांग्रेस की शाखाएं पूरे भारत में थी। लेकिन गांधी जी और उससे पहले चलने वाले आंदोलन में क्या अंतर है? देखो, एक अकेला व्यक्ति पूरे भारत को साथ लेकर के आंदोलन करवा रहा है, इसीलिए हम राष्ट्रपिता कहते हैं, इसीलिए महात्मा कहते हैं। इसीलिए फर्स्ट डे जो मैंने पहला पेज पढ़ाया था, फर्स्ट पेज पे क्या लिखा हुआ है, गैरीबाल्डी है जो इटली के एकीकरण में योगदान देता है, हो ची मिन्ह है वियतनाम में पढ़ लिया आपने, लेकिन जो भारत में गांधी जी ने किया वैसा किसी ने नहीं किया, इसीलिए गांधी जी को महात्मा कहते हैं। पूरे भारत को साथ लेकर चलना बहुत इम्पॉसिबल, आप अपने घर में ही कर कर देख लो, कोई एक आप कुछ भी एक मुद्दा हो उसमें सभी लोग अपनी अलग-अलग राय देंगे। अच्छा चलो खाना ही है तो सभी अलग-अलग कहेंगे, मुझे ये पसंद है, मुझे ये नहीं खाना, मैं खाना बनाती हूँ, मुझे सबकी पसंद सोच सोच के दिमाग खराब हो जाता है, ये ये नहीं खाएगा, ये नहीं खाएगा, सबकी अलग-अलग वैरायटी है ना। तो सबको साथ लेना यह गांधी जी का सबसे सबसे खास चीज है जो इस एनसीईआरटी बुक में बताया है। और आपको इंटरव्यूज वगैरह में पूछते हैं तो आपको बताना है क्या करना है, गांधी जी क्या चाहते थे, ज्यादा से ज्यादा व्यापक आंदोलन, और इसी वजह से दांडी यात्रा शुरू की थी। निधि बच्चा बहुत बहुत धन्यवाद, समझ में आ गया। तो यह इसी वजह से। और एक खास बात गांधी जी को बहुत तकलीफ देती है वह यह है, अरे जो खाना है देखो हमारे घर में क्या होता है, थोड़ा सा भी बच जाता है और अगर उसको डस्टबिन में डाल दिया जाए तो भयंकर लड़ाई हो जाएगी। बिल्कुल नहीं डालना है, किसी को दो, किसी का पेट तो भरे, जानवर को ही दो। सब्जी के छिलके भी हैं तो हम क्या कोशिश रखते हैं कि भाई जानवर को दे, उसको डस्टबिन में ना डालें ताकि किसी का पेट तो भरे। लेकिन यहाँ सबसे खराब चीज क्या हो रही थी, जिस नमक पर टैक्स सरकार नहीं लगा सकती थी उस नमक को नष्ट कर देती थी सरकार, यानी हमारे मुंह तक ना आ सके। बहुत ज्यादा पैसे दो और नहीं दे सकते, अगर हम किसी पर टैक्स नहीं लगाएंगे तो हम उसे नष्ट कर देंगे। और यही बात गांधी जी को बहुत बुरी लगी। क्या बताया, अदा किए जाने वाले नमक को रोकने के लिए सरकार उस नमक को जिससे लाभ पर नहीं बेच पाती थी उसको नष्ट कर देती थी। यह राष्ट्र की अत्यधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता पर कर लगाती है, जनता को इसके उत्पादन से रोकती है। अरे प्रकृति जिसे बिना किसी श्रम से उत्पादित कर रही है, अपने आप नमक बनता है, पानी है, नदियां हैं, खारा पानी हमारे यहाँ खूब था, है आज भी, और नमक अपने आप बनता था नेचुरल वे से, हमें कुछ नहीं करना, लेकिन ये उसे नष्ट कर रही है। किसी भी वजह से किसी चीज को खुद का प्रयोग नहीं करना और अन्य को भी उसका प्रयोग ना करने देना, यानी मेरे पास कुछ है ना तो मैं उसको यूज लूं और ना आपको लेने दूं। अरे ये कहाँ का न्याय हुआ, बात समझ में आई? इस प्रकार से उस चीज को नष्ट कर देना अन्यायपूर्ण नीति को किसी भी विशेषण द्वारा नहीं बताया जा सकता। विभिन्न सोर्स जो हैं उससे मुझे पता चला है कि राष्ट्र की संपत्ति को नष्ट किया जा रहा है। टनों टन ना सही मण भर नमक कोंकण ट्रस्ट पर नष्ट कर दिया गया। डांडी से भी इस तरह की बातें पता चल रही है। लोग अपने व्यक्तिगत प्रयोग हेतु नमक उठाने की संभावना दिखती है, भाई ऐसा लगता है कि यहाँ लोग थोड़ा सा नमक ले ले तो वहां अंग्रेज अधिकारी तुरंत नियुक्त कर दिया जाता है, जिसका एकमात्र उद्देश्य क्या है, उस नमक को विनाश कर दो। बहुमूल्य राष्ट्र की संपत्ति को, हमारी ही संपत्ति, हमारा ही राष्ट्रीय खर्चा, और उसे नष्ट कर दिया जाता है। लोगों के मुंह से नमक छीन रहे हैं। यह तो एक अभिशाप है जो चारों तरफ फैला हुआ है, बहुमूल्य लाभ से हमें वंचित कर रहा है, और इसी वजह से फिर भी जनता उदासीन है। देखो इतना अत्याचार हो रहा था, क्या हम अपने आप आंदोलन नहीं कर सकते थे? नहीं कर रहे थे। जनता उदासीन है, गांधी जी ने उन्हें जागृत किया है और इस प्रकार से गांधी जी ने कहा कि हमें जो है इसे समाप्त करना ही होगा। और इसी वजह से गांधी जी ने नमक सत्याग्रह की घोषणा कर दी। गांधी जी ने क्या कहा, कब रवाना होंगे? गांधी जी ने कह दिया अब हम नमक सत्याग्रह करेंगे, हम यहां से रवाना होंगे। गांधी जी ने देखो ऐसा नहीं है कि किसी को बिना बताए ही अपनी यात्रा शुरू कर दी, नहीं। गांधी जी ने एक पत्र लिखा था, उस समय वायसराय कौन था? इरविन था। इरविन को गांधी जी ने पत्र लिखा, क्या लिखा कि भाई कुछ मेरी मांगे हैं, जैसे ये आपके कोर्स में नहीं है, आगे आप बीए में पढ़ोगे फाइनल ईयर में। गांधी जी ने लिखा था इतना सेना पर खर्चा कर रहे हो, इतना जो है गन वगैरह बन रही है, इतना ज्यादा हमारी जो है सैलरी बहुत कम है, हमें कोई भी प्रकार का हथियार रखने की अनुमति नहीं है, जबकि अंग्रेजों को है। अंग्रेजों को भारत में बहुत अच्छी सैलरी मिल रही है, जाने के बाद भी पेंशन मिल रही है। ऐसा ग्यारह सूत्री एक कार्यक्रम था जो आपके कोर्स में नहीं है, बस बता रही हूँ। गांधी जी ने लेटर लिखा कि मेरी ये बातें तुम स्वीकार कर लेना, नहीं तो मैं नमक सत्याग्रह यानी एक यात्रा करूंगा और इस यात्रा द्वारा आपका कानून तोड़ने जाऊंगा। देखो हम कानून तोड़ते हैं, आज आप देखो जो भी व्यक्ति कानून तोड़ता है छुपकर तोड़ता है। गांधी जी छुपकर नहीं तोड़ रहे, सत्यवादी अहिंसावादी तरीके से तोड़ रहे। क्या बताया गांधी जी ने? गांधी जी ने इरविन को पत्र लिख दिया, क्या कहा कि अब मैं ये कानून जो है तोड़ूंगा। कैसे तोड़ूंगा? यात्रा करूंगा, एक नमक यात्रा करूंगा और उसके द्वारा नमक यात्रा करूंगा और कानून जो है उसको तोड़ूंगा। स्पष्ट रूप से गांधी जी ने कह दिया कि मैं ऐसा करने वाला हूं। लेकिन इरविन ने कहा ठीक है, एक दुबला पतला सा आदमी है, क्या कर लेगा, नमक यात्रा निकाल रहा निकाल ले, कुछ फर्क थोड़ी पड़ रहा है। इरविन ने इस महत्व को समझा ही नहीं। 12 मार्च, यस प्रीत बिल्कुल ठीक लिखा है, 12 मार्च। हम क्या देखते हैं, 12 मार्च 1930 गांधी जी कहां से? साबरमती आश्रम से रवाना होते हैं। पतले दुबले एकदम से गांधी जी, देखना अभी आप न्यूज़पेपर्स में भी खूब हंसी उड़ेगी गांधी जी की। साबरमती आश्रम से रवाना हो रहे हैं, कहां से रवाना हो रहे हैं ये भी क्वेश्चन पूछते हैं, ध्यान रखना। साबरमती आश्रम जो उनका खुद का था वहां से रवाना होते हैं आश्रम से, और कहां पहुंचेंगे? डांडी पहुंचेंगे, समुद्र तट पर पहुंचेंगे और वहां पर जाकर के नमक जो है बनाएंगे। गांधी जी ने शुरू कर दिया। 12 मार्च को रवाना हुए, पहुंचे कब थे? 6 अप्रैल को गांधी जी पहुंच गए। 6 अप्रैल को जो है गांधी जी यहाँ पर पहुंच गए और नमक बनाया, नमक जो है बनाया और इस प्रकार कानून तोड़ लिया। कानून क्या था? आप नमक नहीं बना सकते, लेकिन गांधी जी ने तो 6 अप्रैल को पहुंचकर नमक बना दिया। केवल गांधी जी ही नहीं, देश के अलग-अलग भागों में जहां-जहां नमक बनता था सब जगह इस प्रकार की यात्राएं जो है शुरू हुई। अब आपके जो है 12 मार्च तो बुक में दिया है, 6 अप्रैल बुक में नहीं दिया, लेकिन फोटो के नीचे दिया है। बोर्ड एग्जाम में इस पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, गांधी जी की यात्रा कब समाप्त हुई, तो 6 आपको डेट जो है 12 मार्च से 6 अप्रैल, तो 6 अप्रैल ध्यान रखनी है। यूं नहीं कि मैडम ये तो बुक में है ही नहीं, बुक में है, कहां पर है? हाँ, 78 अनुयायी जो है बाद में लाखों की संख्या में अनुयायी जुड़ते चले जाएंगे। देखो यह डेट आपकी इमेज आपकी बुक में दी हुई है, ये आपकी बुक की इमेज है और उसमें लिखा लिखा हुआ है नमक यात्रा की समाप्ति। तो क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस नहीं होगा, ध्यान रखना। 12 मार्च से 6 अप्रैल कितने 3 हफ्ते जो है गांधी जी को लगे थे और गांधी जी ने यात्रा करी। गांधी जी को डर था कि 100% जो है गिरफ्तार कर लिया जाऊंगा, लेकिन गिरफ्तार कैसे होंगे? अगर मैं कुछ अपराध करूंगी तो मेरी गिरफ्तारी होगी, अगर मैं शांति से चलती जाऊंगी तो गिरफ्तार क्यों होगी? गांधी जी अहिंसावादी थे और गांधी जी इस समय अहिंसा को बहुत धन्यवाद देते हैं। गांधी जी ने कहा मैंने सोचा नहीं था कि मैं जो है यहां तक पहुंच पाऊंगा, लेकिन मैं यहां तक पहुंच पाया। गांधी जी लिखते हैं कि मैंने सोचा नहीं था कि मैं एकदम आराम से पहुंच जाऊंगा और इसके लिए मैं धन्यवाद देता हूं अहिंसा को। और इसी वजह से अंग्रेजी सरकार हमको गिरफ्तार नहीं कर पाई। यह यात्रा देखो शुरू हो रही है, ऐसा लग रहा है बिल्कुल कुछ नहीं है, नॉर्मल यात्रा है, है ना। अब बात करते हैं, कल हम कानून नमक का कर कानून तोड़ेंगे। 5 अप्रैल को गांधी जी ने दांडी में क्या कहा, 6 अप्रैल को पहुंच जाएंगे पूरा, लेकिन यहां पर कह रहे हैं टोला चल रहा है, मुझे यकीन ही नहीं था कि हम यहां तक आ सकेंगे। साबरमती में था तभी अफवाह आ गई थी कि भाई गांधी जी को तो जेल में डाल दिया जाएगा, लेकिन मेरे साथी दांडी तक आ गए और मुझे निश्चय ही छूट नहीं मिलेगी। यह सोचा गांधी जी ने कि भाई मुझे तो पकड़ेंगे ही पकड़ेंगे, ठीक है मेरे साथी पहुंच जाएंगे लेकिन मैं तो जेल में जाऊंगा। लेकिन हाँ, अहिंसा सर्वोपरि धर्म है, अशोक बिल्कुल ठीक है। यह ध्यान रखना है कि अहिंसा एक ऐसा शस्त्र था जिसका गांधी जी ने यहां पर प्रयोग करा और बिना किसी अपराध से सरकार आपको जेल में कैसे डालेगी, अहिंसावादी तरीके की वजह से, है ना। तो यह ध्यान रखना है, अपनी इस सत्ता को सब महसूस कर सकते हैं। गांधी जी कहते हैं इसमें शांति और अहिंसा का हाथ है। अब पीठ थपथपा सकती है सरकार, क्योंकि सरकार चाहती तो हमें गिरफ्तार कर लेती, लेकिन सरकार के पास इसका साहस नहीं था, क्योंकि गिरफ्तारी कैसे करती? ऐसी सेना की गिरफ्तारी में शर्म महसूस होती। अगर कोई व्यक्ति ऐसा काम करने में शर्मिंदा होता है जो पड़ोसियों को भी अच्छा नहीं लगेगा, तो इसका मतलब वह शिष्ट व्यक्ति है। भाई सरकार ने गिरफ्तार क्यों नहीं करा, बिना गलती के तो डाल नहीं सकते, तो ऐसा काम कौन करता जो शिष्ट हो।
जो खराब आदमी होगा वो तो किसी को भी उठा के पकड़ लेगा। यानी सरकार शिष्ट है। देखो गांधी जी जिसके खिलाफ है उसके भी खिलाफ दिल से नहीं है। अभी भी गांधी जी तारीफ कर रहे हैं, क्या लिख रहे हैं? सरकार शिष्ट है, सरकार सभ्य है कि बिना किसी कारण से हमें गिरफ्तार नहीं किया है, तो सरकार को बधाई देनी चाहिए। उसने विश्व जनमत का ही ख्याल रख के ही फैसला लिया, लेकिन फैसला तो उसने सही लिया, हमें गिरफ्तार नहीं किया। कल हम नमक कर कानून तोड़ेंगे, यानी 5 अप्रैल को पहुंचे, ये तो 5 अप्रैल को कहा है, 6 अप्रैल को पहुंच जाएंगे। सरकार इसको बर्दाश्त करती है कि नहीं यह तो हमें नहीं पता, लेकिन धैर्य और सहिष्णुता हमारे जत्थे ने भी दिखाई है और बहुत अच्छा लग रहा है। और गांधी जी कह रहे हैं अब पूरा राष्ट्र उठ खड़ा हुआ है, अब इनको मेरी जरूरत नहीं है, सेल्फ मोटिवेटेड है जनता। अब जनता देखो बड़ी भारी संख्या में जनता यहाँ पर जो है गांधी जी का सपोर्ट करती है। आगे चलते हैं, गांधी इरविन समझौता आएगा, अभी आएगा। अब आंदोलन का विस्तार हम बात करते हैं, गांधी जी ने जब नमक सत्याग्रह शुरू किया तो दूसरे लोगों ने क्या करा, चलो एक एक करके सबकी बात करते हैं। सबसे पहली बात करूंगी किसान की। किसान जो किसानों के जानवर थे, किसानों के क्या थे, किसानों के मवेशी थे जो कहां पर चरते थे, जो जंगलों में सदियों से चलते चरते आ रहे थे, है ना भाई। जानवर है उसके लिए खाना किचन में तो बन नहीं सकता, तो वो चारा घास वगैरह खाते हैं, तो जंगलों में वो चर लेते थे। लेकिन जब अंग्रेज आ गए तो उन्होंने, अंग्रेजों ने क्या कर दिया, अंग्रेजों ने वन कानूनों का निर्माण कर दिया, वन कानून बना दिए और इसके द्वारा क्या कह दिया, ये जो मवेशी है वह इस वन में नहीं आ सकते, वन एकदम बंद कर दिया और यहां पर मवेशी नहीं आ सकते। अब जानवर नहीं आएंगे तो दूध, दही, मांस, घी सब कहां से आएगा, बहुत मुश्किल हो गई किसानों के लिए। लेकिन यहां पर अब जैसे ही गांधी जी का आंदोलन चल रहा है, इन किसानों ने वन कानून जो है उसको तोड़ दिया, उसका उल्लंघन कर दिया और उन्होंने अपने जानवरों को कहां पर छोड़ दिया, जंगलों में छोड़ दिया। यह तो गई किसानों की बात। अब बात करते हैं मजदूरों की, कामगारों की, श्रमिकों की। तो उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने हड़ताल कर दी, उन्होंने फैक्ट्रियों में जाना बंद कर दिया, उन्होंने भी बड़ी भारी संख्या में हड़ताल कर दी। अब चलते हैं तीसरा किसकी तरफ, वकीलों की तरफ चलते हैं। जो अंग्रेज हमारे भारत के वकील थे, जो कहां पर जा रहे थे, जो अदालत में जाते थे, काम करते थे, उन्होंने अदालतों से त्यागपत्र दे दिया, इस्तीफा दे दिया। अगर बात करूं आपकी, विद्यार्थियों ने क्या कर दिया, सबसे बड़ा सपोर्ट रहता है विद्यार्थियों का, युवा पीढ़ी का, और विद्यार्थियों ने स्कूलों का, कॉलेजों का त्याग कर दिया, स्कूल कॉलेज जो है उसको जाना छोड़ दिया। और सभी गांधी जी के साथ हर वर्ग, हर वर्ग का व्यक्ति, महिला पुरुष सब जुड़ गए गांधी जी के साथ। सरकार क्या करेगी, सरकार दमन करेगी और क्या कर सकती है, सरकार गिरफ्तार करेगी और कुछ नहीं कर सकती। साठ हजार, सुनना अच्छे से, गलत नहीं बोला, सही सुना है आपने, लगभग साठ हजार से भी ज्यादा लोगों को, अब सोचो साठ हजार को तो मैं जेल में डालने की बात कह रही हूं, साठ हजार, तो आंदोलन में भाग कितने लोगों ने लिया होगा। अगर सड़क पर दस आदमी भी रैली निकाल दे तो पुलिस आती है, भाई क्या हुआ, क्या मामला है, क्या मैटर है, और वह बात आगे तक पहुंचती है। अगर दस लोग भी मिलकर के एक रैली निकाल देते हैं तो पुलिस आती है, क्या मामला हुआ, उसकी न्यूज़पेपर में न्यूज छपती है। यहाँ साठ हजार को तो जेल में डाला है, बाकी और भी थे, तो यानी सोचो कितने बड़े पैमाने पर गांधी जी का नमक सत्याग्रह वास्तव में जन आंदोलन, और यही गांधी जी की सबसे बड़ी जीत है, यही गांधी जी की सबसे खास बात है, सबको साथ लेकर के आगे बढ़ना, राष्ट्रवाद को वास्तव में प्रूव करना। राष्ट्रवाद चार लोगों का राष्ट्रवाद नहीं होता, इसीलिए हम गांधी जी को राष्ट्रपिता जो है वह कहते हैं। तो लगभग साठ हजार लोगों को क्या कर दिया गया, हिरासत में ले लिया, गिरफ्तार कर दिया गया, और प्लस गांधी जी को भी जेल में डाल दिया गया। यहां पर गांधी जी भी गिरफ्तार हो गए। अब बात करते हैं जो समुद्र की ओर गांधी जी बढ़ रहे थे, हमें कैसे पता चलता है गांधी जी कहां से निकले हैं? गांधी जी निकले हैं साबरमती से, और कहां तक जा रहे हैं? गांधी जी साबरमती से निकल करके समुद्र तक बढ़ रहे हैं, समुद्र तक जा रहे हैं। और इसके बारे में जो जानकारी है ना, यहाँ पर तैनात थे कुछ पुलिस ऑफिसर, तैनात जो थे कौन थे? पुलिस अफसर जो थे वह तैनात थे, और वह गोपनीय रिपोर्ट लिखते थे। आज ही हमारे पास है इनकी गोपनीय रिपोर्ट, यानी छुपकर जासूस है ये, तो गोपनीय रिपोर्टें जो है आज प्रकाशित हो चुकी है। और आज मैं आपको बता सकती हूँ कि यहाँ पर उन लोगों ने क्या लिखा। उन्होंने लिखा सभी वर्ग के लोग गांधी जी से जुड़ चुके हैं। भाई इसमें लिखा हुआ गांधी जी क्या कर रहे हैं, ये लोग जो अंग्रेजी ऑफिसर्स हैं वो अपने हेड साहब को लेटर लिखकर बताते थे यात्रा का क्या क्या सीन चल रहा है। तो उन्होंने लिखा गांधी जी क्या कर रहे हैं, गांधी जी सभी को उत्साहित कर रहे हैं, प्रोत्साहित कर रहे हैं, नौकरी छोड़ दो, अंग्रेजों का रिश्ता तोड़ दो, क्या कर दो, जो अंग्रेजी सरकारी नौकरी है, अंग्रेज अंग्रेजी सरकार है उससे संबंध विच्छेद कर दो, अंग्रेजी सरकारी नौकरियां जो है उससे इस्तीफा दे दो, और क्या करो, स्वतंत्रता के आंदोलन में जुट जाओ, इस्तीफा दे दो, और किसमें जुड़ जाओ, आंदोलन जो चल रहा है स्वतंत्रता के आंदोलन में भाग ले, स्वतंत्रता आंदोलन में भाग ले। गांधी जी ने सभी व्यक्तियों को क्या संबोधित किया है, सरकारी नौकरी का इस्तीफा दे दो और सभी लोग जुड़ जाओ, आंदोलन जो है स्वतंत्रता का उसमें भाग ले। देखो बड़ा क्वेश्चन आता है नमक सत्याग्रह पर, आपके पूरे पेपर में दो ही बड़े क्वेश्चन आते हैं, एक तो सिंधु नदी घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता फर्स्ट चैप्टर, और ये गांधी जी वाला चैप्टर, इसमें बड़ा क्वेश्चन, और नमक सत्याग्रह हमेशा हमेशा आ ही रहा है। तो यह ध्यान रखना है कि गांधी जी ने क्या कहा, गांधी जी प्रोत्साहित कर रहे हैं सरकारी नौकरियों का त्याग दे दो, सरकार से संबंध विच्छेद कर दो, सभी आ जाओ, और स्वतंत्रता की जो ये हमने यज्ञ हवन छेड़ा उसमें सभी अपनी आहुति दो, जितना जिससे बन सकता है सभी करो। देखो अगर मैं आपको कहूं, अगर कोई मुझे कहे चलो कि ये नौकरी छोड़ दो, मैं कहूंगी नहीं, कुछ भी हो जाए मैं नौकरी करूंगी, मान लो कुछ हो भी गया तो थोड़े दिन की लीव लेऊंगी, लेकिन नौकरी कोई नहीं छोड़ेगा, किसी को भी नौकरी कोई छोड़ेगा, किसी को भी भूखा रहना पसंद आएगा। लेकिन गांधी जी ने कहा नौकरी छोड़ दो, और हजारों नहीं लाखों की संख्या में लोग नौकरी छोड़कर गांधी जी से जुड़ गए थे। तो कुछ तो खास बात थी गांधी जी में, जब लोग इतने गांधी जी के साथ जुड़े।
अब बात करते गुजरात का एक गांव है वसना गांव, वहां पर गांधी जी पहुंचते हैं और वहां गांधी जी ने एक इतना शानदार संबोधन दिया था, उसके बारे में आप सुनोगे कि किस प्रकार से गांधी जी ने यहां पर एक बात बताई, स्वराज मिलेगा कैसे, स्वराज की सीढ़ी क्या है। संबोधित करते हुए वसना गांव है, वहां पर गांधी जी ने संबोधित किया था जनता को। क्या किया था? संबोधित किया था जनता को, संबोधित किया। किसको संबोधित किया? जो ऊंची जाति वाले, पैसे वाले लोग थे, ऊंची जाति के लोग थे, ऊंची जाति के लोग, ऊंची जाति के लोगों को गांधी जी ने एक जो है भाषण दिया है लोगों को। क्या कहा गांधी जी ने? गांधी जी ने कहा कि भाई आप स्वराज चाहते हो, स्वराज के, स्वराज के हक में आवाज उठाते हो। आप अगर स्वराज के हक में आवाज उठाते हैं, हक में क्या चाहते हैं, आवाज उठाते हैं, आवाज उठाते हैं, तो सबसे पहली खास बात क्या है? अरे सबसे पहले आपको अपनी गलतियों का प्रायश्चित करना होगा। जो नीची जाति वाले लोग हैं उनके साथ आपने सालों साल अत्याचार किए, उन्हें अपने गले से लगाओ, अपनी उनसे क्षमा मांगो, उनको अपने बराबरी में लाओ, उनको जो उनकी काम का फल है वो नहीं दे रहे। हमारे यहाँ जाति भेद बहुत ज्यादा था, छुआछूत ऊंच नीच शुरुआत से था। कुछ जातियां जो नीची जाति है, हरिजन है, उनसे उनसे हम बिल्कुल अड़ना भी नहीं चाहते, कपड़ा भी टच नहीं हो, खाना खाना उनके साथ तो बहुत दूर की बात है, मिलना जुलना नहीं चाहते। गांधी जी ने कहा अरे तुम नमक कर को सोचते हो कि हमने नमक कर जो है उसके खिलाफ लड़ाई कर दी, नमक कर नहीं दिया, ठीक है, या कोई अन्य कर, या हमने कोई अन्य कर नहीं दिया, अन्य कर जो है, कर जो है वह नहीं दिया और फिर उससे हमें स्वराज मिल जाएगा। अरे स्वराज ऐसे नहीं मिलेगा। स्वराज इस नमक कर से, नमक कर का हमने आंदोलन कर दिया, नमक कर को हमने छोड़ दिया, ठीक है, और हमने क्या कर दिया, कोई और दूसरा टैक्स है उसको छोड़ दिया। क्या उससे स्वराज मिलेगा? अरे उससे स्वराज नहीं मिलेगा। आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, अपनी गलतियों का प्रायश्चित करो। क्या कहा गांधी जी ने? अपनी गलतियों का प्रायश्चित करो। गलतियां क्या की थी हमने? अपनी गलतियों का प्रायश्चित करे बिना आपको स्वराज न जो है प्रायश्चित करना होगा और उसके बिना जो है आपको स्वराज नहीं मिलेगा। गलतियां क्या की? जो नीची जाति के लोग हैं हमने उनके साथ अत्याचार किया। नीची जाति के जो लोग हैं, नीची जाति के लोगों के प्रति हमने क्या किया? देखो यह बात याद रखना, गांधी जी यहाँ पर बोल रहे हैं, गोलमेज सम्मेलन में बताऊंगी, अंबेडकर साहब कहते हैं गांधी जी नीची जाति के प्रति कभी भी दया भाव रखते ही नहीं है। थोड़ी सी बहसबाजी बताऊंगी वहां पर, ये लाइन याद रखना, यहाँ पर गांधी जी ने कहा है वसना में कि नीची जाति को गले लगाओ, उनसे माफी मांगो, उन अपनी गलती का प्रायश्चित करो, जब तक उनका हक तुम उन्हें नहीं दोगे। देखो आप कह रहे हो कि भाई मैडम मुझे एक मकान चाहिए, ठीक है, मकान तो मैं आपको दे देती हूँ, लेकिन आप सब जो मकान के मेंबर्स है वो लड़ते ही रहोगे तो वो घर कहाँ हुआ? वो तो फिर लड़ने का मैदान हो गया, तो फिर अलग अलग ही रहो ना। गांधी जी कह रहे हैं आप चाह रहे हो हमारा शासन हो, हमारा राज हो, मान लो अभी हम आजाद हो गए, लेकिन हिंदू मुस्लिम सिख पारसी लड़ते ही रहोगे तो स्वराज का मतलब ही नहीं रहेगा। इसीलिए गांधी जी ने क्या कहा था यहाँ पर, गांधी जी ने जो स्वराज की सीढ़ी है वह क्या बताई देखोगे। गांधी जी ने कहा हिंदू मुस्लिम पारसी, हिंदू मुस्लिम, पारसी, मुस्लिम है, पारसी है, सिख है, सभी को क्या होना पड़ेगा? सभी को एकजुटता लानी पड़ेगी, एकजुट होना पड़ेगा। सब एकजुट होंगे, यही स्वराज की सीढ़ी है। यह ध्यान रखना। स्वराज की सीढ़ी किसको बताया? गांधी जी ने कहा स्वराज की सीढ़ियां यही है, ऐसे स्टेप बाय स्टेप चलोगे आगे। नीची जाति के प्रति अच्छा व्यवहार और सभी लोग मिलजुल कर, यस, अपने हृदय को परिवर्तित करो। गांधी जी ने उन्हें हरिजन नाम दे दिया, हरि का जन, हरिजन, इतना बढ़िया नाम गांधी जी ने दिया है ना। चलो अब बात करते हैं, पुलिस के जासूस लगे हुए थे। अंग्रेजी सरकार भी पूरा ध्यान रखेगी कि कोई उसके शासन के खिलाफ कुछ गड़बड़ ना हो, तो इसीलिए जासूस छोड़े हुए थे। अब देखो जासूसों की रिपोर्ट क्या आ रही है, जासूसों की रिपोर्ट आ रही है हजारों की संख्या में वॉलंटियर यानी स्वयं सेवक, हजारों की संख्या, एक दो नहीं, हजारों की संख्या में जो स्वयं सेवक है, संख्या में स्वयं सेवक गांधी जी से जुड़ते चले जा रहे हैं। स्वयं सेवक जो है उन्होंने क्या कर दिया, जो सरकारी अफसर थे बड़े-बड़े कल तक, आज उन्होंने नौकरी छोड़ दी, सरकारी इस्तीफे दे दिए हैं और किसके साथ जुड़ गए हैं, और गांधी जी के साथ। ये बहुत चिंता की बात थी। गांधी जी से जो बड़े-बड़े लोग थे, सरकारी ऑफिसर्स थे, सभी ने नौकरियां छोड़ दी और गांधी जी के हाथ दिन प्रतिदिन हम देख रहे हैं गांधी जी की यात्रा के अंदर लोग तो बढ़ते ही चले जा रहे हैं, यह ध्यान रखना है ना। और इसी के साथ साथ एक पुलिस अधीक्षक उसने लिखा था रिपोर्ट में, गांधी जी एकदम शांत और निश्चिंत दिख रहे हैं, यात्रा चलती जा रही है और गांधी कैसे नजर आ रहे हैं, गांधी आपको बिल्कुल शांत दिखाई दे रहे हैं, गांधी जी एकदम निश्चिंत दिखाई दे रहे हैं और हर वर्ग के लोग गांधी जी के साथ जुड़ते जा रहे हैं। क्या बताया इसमें जासूसों ने बताया, हर वर्ग के लोग जो है, हर वर्ग से लोग जो है गांधी जी के साथ जुड़ रहे हैं, अमीर गरीब सब। गांधी जी तो भेदभाव कर ही नहीं रहे, स्त्री पुरुष वह भी जुड़ रहे हैं। नमक सत्याग्रह एक ऐसा आंदोलन है जिसमें पहली बार बड़ी संख्या में महिलाओं ने भी भाग लिया था। तो स्त्री पुरुष, ऊंच नीच, छोटा आदमी बड़ा आदमी, पैसे वाला आदमी, सब जुड़ चुके हैं और बहुत जबरदस्त तरीके से आंदोलन के 78 आप लिख रहे थे उस समय, मैंने बोला नहीं, अरे उसका तो कोई मीनिंग ही नहीं है नंबर का। बहुत बड़ी भारी संख्या में हजारों लोग अपनी नौकरी छोड़कर गांधी जी के आह्वान पर गांधी जी के नमक सत्याग्रह में साथ हो गए। पूरे भारत में आंदोलन चल रहा है, वास्तव में जन आंदोलन है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, भारत की खबर अमेरिका में, सोचो अशोक जो है उस बाड़मेर लिख रहे हैं ना, अशोक बेटा बाड़मेर से जुड़े वो, अगर राजस्थान पत्रिका में अशोक का नाम आता है तो शायद वह उसकी कटिंग जो है उसको बढ़िया तरीके से अपने पास रखेगा और अपने बहुत सालों तक, बूढ़ा होने तक उसको सभी को बताएगा कि देखो भाई ये जो है मेरा नाम राजस्थान पत्रिका में छपा था, है ना। अच्छा लगेगा, हम कोई एक जिले के हैं तो भी हमें अच्छा लगेगा कि हमारे स्टेट में अगर मेरा नाम आ जाए।
चलो इंडिया में नाम आ जाए तो फिर तो बल्ले बल्ले हो जाए। नेहा, मान लो ऐसा लगता है कि आपका नाम इंडिया में न्यूज़पेपर में छप गया और इंडिया वाइड सभी लोगों ने पढ़ा, तो आप उसको फ्रेम करवा दोगे और उसको आप आपके घर में बहुत शानदार दीवार पर सजा कर रखोगे। आपके बच्चों के बच्चों के बच्चे, आगे आने वाली पीढ़ी तक वह एक बहुत बढ़िया निशानी रहेगी कि अरे वाह, देखो इनका नाम जो है न्यूज़पेपर में इंडिया वाइड इन्हें पुरस्कार मिला। यह तो इंडिया तक की बात हुई। अब चलो इंडिया से बाहर अमेरिका में अगर कवरेज आ जाए तो यानी वह घटना बहुत जबरदस्त है। यस, अमेरिकी प्रेस ने इस घटना को कवरेज दी, यानी टाइम नामक पत्रिका में गांधी जी की बात छपी थी, यह ध्यान रखना है। हाँ, आगे बढ़ रहे, ताकत बढ़ रही है, बिल्कुल जैसे जैसे आगे बढ़ रहे थे ताकत बढ़ रही थी। चलो अब टाइम नामक समाचार पत्रिका है, उसने गांधी जी के बारे में लिखा, गांधी जी के गांधी जी के बारे में लिखा, लिखना ही बहुत बड़ी बात है, बारे में जो है लिखा। चलो चाहे खराब लिखा चाहे बुरा लिखा, गांधी जी अमेरिका तक जाने माने व्यक्ति बने, है ना। चाहे नालायकी में नाम आए चाहे अच्छाई में नाम आए, हम खुश तो होते हैं मेरा नाम कहीं तो है। अब देखो टाइम नामक पत्रिका जो है वह क्या बताती है, क्लास रुक रही है, क्लास कहाँ रुक रही है? देखो अब क्या बता रही हूँ, अब मैं ये बता रही हूँ कि गांधी जी जो है उसके में अंग्रेजी की समाचार पत्रिका टाइम थी ना, उसमें क्या लिखा, उसमें गांधी जी पर बहुत हंसी उड़ाई गई। टाइम नामक जो पत्रिका है उसमें गांधी जी की बहुत हंसी उड़ाई, गांधी जी की क्या उड़ाई गई, हंसी, हंसी जो है उड़ाई गई। क्या कहा कि मकड़ी जैसा पेड़ू, गांधी जी का पेट कैसा है, मकड़ी जैसा, मकड़ी जैसा पेड़ू ऐसा लिखा गया। तकुए जैसा शरीर, क्या लिखा गया, तकुए जैसा शरीर, शरीर कैसा है, एकदम तकुए जैसा, तकुए जैसा शरीर जो है, यानी कुल मिलाकर इसका मतलब क्या है, गांधी जी की बहुत जो है हंसी खिल्ली उड़ाई गई कि यह दुबला पतला आदमी है, साधु आदमी है, ऐसा दुबला पतला आदमी आगे नहीं चल सकेगा, दुबला जो है आदमी है वह क्या सत्याग्रह, वह आगे कहाँ चलेगा, वह दो दिन बाद पसर जाएगा। उसमें उस पत्रिका में दावा किया क्या कि गांधी जी दूसरे दिन जो है चले थे, दूसरे दिन जब चले थे तो जमीन पर पसर गए थे, जमीन पर पसर गए। इस प्रकार से उसमें गांधी जी की बहुत हंसी जो है उड़ाई गई। चलो कोई बात नहीं, गांधी जी को कभी फर्क नहीं पड़ता था किसी भी चीज से। अब नेक्स्ट वीक चलते हैं। अच्छा क्लास रोज रखो, ओके। देखो नहीं, अभी दूसरे सब्जेक्ट की क्लास आएगी अब आपकी। अब हम बात करते एक वीक, एक वीक हो गया, गांधी जी लगातार चल रहे हैं, क्या हो रहा है, क्या कह रहे हैं, अपना उद्देश्य गांधी जी से हर जगह पर शिक्षा लो। इतिहास एक ऐसा विषय है जो हर मोड़ पे आपको शिक्षा देता है। असफलता मिली कोई नहीं, किसी ने कहा अरे ये तो कर ही नहीं सकती, कर ही नहीं सकता, कोई नहीं, आपने ठान लिए तो बस ठान लिए। अपना संकल्प जो है उसको कभी भी कमजोर मत होने दो। संकल्प ही क्या जो टूट जाए, है ना। असफलता को बिल्कुल अपने हो गई हो गई, लेकिन अपने दिल से मत टूटो, उसके ऊपर लगे रहो तो सफलता मिलेगी। गांधी जी को कोई फर्क नहीं पड़ा, गांधी जी चलते जा रहे हैं। एक हफ्ता बाद इसी को वापस लेकर आओ टाइम नामक पत्रिका को। टाइम नामक पत्रिका ने क्या छापा, अरे गांधी जी तो जो दुबला पतला शरीर है, हमने नहीं सोचा उसमें इतनी जान बाकी है, लगातार चलते रहे हैं। और अंग्रेजी शासक भी उस साधु जन नेता से डर गए हैं। उसने खुद लिखा है कि जो अंग्रेजी शासक है उन्हें गहरे तौर तौर पर बेचैन कर दिया। ये लाइन छपी थी, अंग्रेजी शासकों को जो जन समर्थन मिला, अंग्रेजी शासकों को देखो गहरे तौर पर बेचैन कर दिया है। गहरे तौर पर, ये यूं क्यों छपा है, गहरे तौर पर क्या कर दिया है, बेचैन कर दिया है। किसने बेचैन कर दिया है? गहरे तौर पर जो जन समर्थन मिल रहा था इस यात्रा को, क्या मिल रहा था यात्रा को, जो नमक यात्रा है, नमक यात्रा को जो जन समर्थन मिल रहा था, को जो जन समर्थन, भारी जन समर्थन, जन समर्थन नहीं लिख रही, भारी जन समर्थन लिख रही हूं, बहुत जबरदस्त लोग उनके साथ आ गए, भारी जन समर्थन मिल रहा था, मिल रहा था। और उसने क्या कर दिया है, उसने अंग्रेजी शासकों को गहरे तौर पर बेचैन कर दिया है। वास्तव में यह जो गांधी जी है, ईसाई लोगों को ईसाइयों की तरीके से ही, ईसाई धर्मावलंबियों को उन्हीं के तरीके से, उन्हीं के तरीके से अहिंसा के हथियार से उन्हीं को बेचैन कर रहा है। ईसाई धर्मावलंबियों को उन्हीं के तरीके से, लंबियों को उन्हीं के तरीके से जो है पराजित कर रहा है, उन्हीं के तरीके। यानी वो लोग क्या करते थे, वो लोग कानून वगैरह को बहुत मानते थे, तो गांधी जी ने कुछ भी गलत काम तो किया ही नहीं है, सीधे सीधे चल रहे हैं शांतिपूर्वक। तो इस प्रकार से ऐसा उसमें छपा कि अब अंग्रेजी शासक भी गांधी जी को साधु कह रहे हैं, जन नेता कह रहे हैं। इसी न्यूज़पेपर में छपा कि गांधी जी को क्या कह रहे हैं अंग्रेजी शासक, साधु, जन नेता। जन नेता ये शब्द कौन दे रहा है, अंग्रेज उन्हें दे रहे हैं। अंग्रेज उन्हें कह रहे हैं कि वास्तव में यह तो कोई साधु है, यह तो वास्तव में कोई नेता है, और इतना समर्थन मिल रहा है कि वह खुद ही डर गए थे, है ना। तो यह आपको पत्रिका की सोच में परिवर्तन बताया। अब बात करते हैं नमक यात्रा का महत्व। जब नमक आंदोलन लिखोगे तो अलग-अलग हेडिंग बनाकर लिखोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। नमक यात्रा के तीन बड़े महत्व, पूर्ण पॉइंट जो है, छोटा क्वेश्चन आ सकता है दो नंबर का, नमक यात्रा के कोई दो महत्वपूर्ण परिवर्तन जो है बताओ। तो यह ध्यान रखना है कि नमक यात्रा का जो सबसे पहला महत्व है वह क्या है, गांधी जी पूरी दुनिया के नजर में आ गए। कौन कौन से न्यूज़पेपर, अभी आपने टाइम नामक समाचार पत्रिका में पढ़ा, अमेरिका ने और यूरोप के जो भी न्यूज़पेपर छपते थे, यूरोप के, यूरोप के समाचार पत्रों ने व्यापक कवरेज दी है गांधी जी को। समाचार पत्रों ने गांधी जी को व्यापक कवरेज दी, पत्रों ने गांधी जी को व्यापक, यानी बहुत ज्यादा गांधी जी के बारे में छपा है, गांधी जी को व्यापक कवरेज जो है वह दी। ये बहुत बड़ी बात है कि गांधी जी के बारे में जो है न्यूज़पेपर बाहर के फॉरेन लैंग्वेज के कवरेज दी, वहां पर गांधी जी की बात छप रही। अब सबसे बड़ी बात, गांधी जी जब इस आंदोलन में भाग लेते हैं, एक महिला है, वह महिला कौन है? वह महिला है कमला देवी। वह महिला है कमला देवी चट्टोपाध्याय। अभी दिखाऊंगी मैं आपको फोटो, जो समाजवादी महिला थी, कमला देवी चट्टोपाध्याय जो थे, चट्टोपाध्याय जो थे, एक महिला है, समाज सेविका थी। कई बार नमक कानून जो है उसको तोड़ा भी था, शराबबंदी पे लिए धरना दिया, जेल में भी गई थी। और इसने क्या कहा, गांधी जी से बातचीत करी, गांधी जी आप आंदोलन को पुरुषों तक क्यों रखते हो, इसमें महिलाओं को शामिल क्यों नहीं करते, आप महिलाओं को शामिल कर दो, महिलाओं को भी इस आंदोलन में भाग लेने के लिए आह्वान करो। तो यह ध्यान रखना है। कमला देवी ने क्या कहा, कमला देवी गए थे गांधी जी के पास और गांधी जी को क्या कहा, गांधी के पास, और गांधी जी से कहा अपना आंदोलन पुरुषों तक सीमित ना रखें। क्या कहा, अपना जो आंदोलन है वो पुरुषों तक सीमित ना रखें, पुरुषों तक सीमित जो है ना रखें, सीमित ना रखें। और इसी वजह से यह पहला आंदोलन है जिसमें बड़ी संख्या में महिलाओं की भागीदारी थी। अंग्रेजों को क्या एहसास हुआ, तीन चीजें इसकी खास है। अंग्रेजों को एहसास हो गया कि अब अगर भारतीयों को थोड़ा बहुत अधिकार नहीं दिया तो बांधो अपने सारे बोरिए बिस्तर और चलो यहां से, जाना पड़ेगा आपको। यस, जब बहुत ज्यादा, देखो अगर कोई बहुत ज्यादा आंदोलन हो तो हमें थोड़ा तो उसको देखना ही पड़ेगा, और नहीं तो इतना जबरदस्त विस्फोट होगा सब खत्म हो जाएगा। अंग्रेजों को यह बात अपने दिमाग में अच्छे से समझ में आ गई, अब भारतीयों को नहीं दबाया जा सकता। उन्हें अब क्या समझ में आया, भारतीयों को सत्ता में अधिकार देना ही पड़ेगा। भारतीयों को जो राजनीतिक सत्ता है उसमें थोड़ा बहुत अधिकार देना ही पड़ेगा। राजनीतिक सत्ता में क्या देना पड़ेगा, राजनीतिक सत्ता में अधिकार। अब भारतीय शिक्षित हो चुके हैं, गांधी जी ने उन्हें सभी को जागृत कर दिया है और अब हमें थोड़ा अधिकार उन्हें देना ही पड़ेगा। यह बात यहां पर तय हो गई, समझ में आ गई। चलो अब आगे चलते हैं। देखो यह महिलाओं की भागीदारी दिखाई दे रही है। अब मैं आपको बताऊंगी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। एक बार सभी बच्चे जबरदस्त क्लैप कर दो। पहला ऐसा मौका है जब हम अंग्रेजों की बराबरी में बैठे। आपने पढ़ा है अमृतसर का जलियांवाला बाग हत्याकांड जब हुआ था, उसके बाद ऐसी हालत करी थी हमारी, कोई भी अंग्रेज अफसर आएगा आपको नीचे उतर कर घसीट कर चलना पड़ेगा, आपको नाक रगड़ना पड़ेगा। अंग्रेज कहते थे हम राजा हैं, आप नीचे हो। होटलों क्लबों में कुत्तों और भारतीयों का प्रवेश वर्जित, ऐसा छपता था, ऐसा लिखते थे। हमारे ही घर में हम एज अ सर्वेंट रह रहे थे। लेकिन गांधी जी के नमक सत्याग्रह की वजह से पहला ऐसा हमारी लाइफ में मौका आया। देखो ये गांधी जी बैठे हैं और ये राउंड टेबल है, इसीलिए इसको गोल मेज सम्मेलन, गोल मेज है, गोल मेज जगह नहीं है, गोल मेज यानी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रहा है। और पहली बार भारतीयों को बराबरी का दर्जा जो है दिया गया। हम बराबर आमने सामने बैठकर टेबल पर बात कर रहे हैं अंग्रेजों के साथ। यह महिला है जो बहुत ही महान समाजवादी महिला, जो कमला देवी मैंने आपको बताई थी, जिसकी वजह से महिलाओं को इन्होंने बहुत प्रोत्साहन दिया, खुद भी काफी बार जेल में गई है। इतनी महिलाओं को जागृत करने वाली कमला देवी जो है समाज सुधारक थी, बहुत ही जबरदस्त इनका योगदान रहा है ना। चलो बहुत बढ़िया। तो अब आगे चलते हैं हम किसके बारे में, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए थे, तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। फर्स्ट गोलमेज सम्मेलन जो है उसकी बात करते हैं। देखो 30, 31, 32 ऐसे ध्यान रखना, 1930 में हुआ था और सारे लास्ट टाइम पे ही होते हैं, नवंबर 1930 में। लेकिन इस समय गांधी जी तो जेल में है। ज्यादातर जो है भारतीय नेता जो है, ज्यादातर ज्यादातर जो भारतीय नेता थे वह कहाँ पर है? ज्यादातर भारतीय नेता जो हैं वह तो जेल में थे। इस समय ज्यादातर भारतीय नेता जेल में थे और इसी वजह से फर्स्ट गोलमेज सम्मेलन अगर आपसे कोई पूछे तो बस यह ध्यान रखना है, असफल रहा। एक तो यहाँ पर टाइम पीरियड पूछ रहे हैं कि गोलमेज सम्मेलन नहीं, मेरा बर्थडे नहीं है काजल, बिल्कुल फालतू बच्चों ने डाला है, आप उस पर ध्यान मत दो, पढ़ने में ध्यान दो, है ना। फर्स्ट गोलमेज सम्मेलन 1930 में हुआ था और इसमें भारतीय नेता ज्यादातर जेल में थे, इसलिए इसमें ज्यादा कोई बातचीत नहीं हो पाई। इसको आप आगे बीए में पढ़ोगे, बिना दुल्हे का विवाह, क्या विवाह हो सकता है दूल्हे बिना? आपके कोटेशन आएगा जब बीए में आप फाइनल ईयर में पढ़ोगे, इसे बिना दुल्हे का विवाह इतिहासकार कहते हैं। चलो आगे चलते हैं, अब बात करते हैं मेन हमारा दूल्हा कौन है? मेन तो हमारे गांधी जी हैं। गांधी जी तो जेल में हैं, गांधी जी को बाहर नहीं लाओगे जब तक आंदोलन शांत नहीं हो सकता, चाहे कितने भी लोग जाओ। ये लंदन में हुए थे सारे के सारे, जो इंग्लैंड के अंदर लंदन में आयोजित किए गए थे, और वहां पर बहुत सारी बातचीत हो गई लेकिन उससे कुछ नहीं हुआ। अपने आप अंग्रेजों को समझ में आ गया गांधी जी से बातचीत होगी तो पूरे भारत को शांत किया जा सकेगा। चलो गांधी जी तो जेल में, गांधी जी को जेल से रिहा करते हैं। गांधी जी बाहर आते हैं और उसके बाद इरविन उस समय जो है वायसराय था, गांधी और इरविन दोनों बात करेंगे 5 मार्च 1931। 5 मार्च 1931, ये टाइम बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। यहाँ पे आपको डेट आपकी बुक में नहीं दी है लेकिन आपको सन दिया है और मार्च का महीना बताया है। मार्च 1931 गांधी इरविन पैक्ट कहलाता है, जब गांधी और इरविन की बातचीत होती। चलो इसमें क्या कहा गया? इसमें सबसे पहली बात तो यह की गई कि भाई गांधी जी आप सविनय अवज्ञा आंदोलन खत्म करो। सबसे बड़ी बात जो अंग्रेजों को तकलीफ दे रहा था, नमक सत्याग्रह जो है, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है, सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोक दो, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है उसको वापस ले लो, उसको वापस ले लो, ठीक है। चलो गांधी जी ने कह दिया ओके हम वापस ले लेते हैं। फिर जितने भी लोगों को गिरफ्तार, 60,000 से भी ज्यादा लोग गिरफ्तार थे ना, तो यह भी कह दिया कि जो राजनीतिक कैदी है उनको रिहाई दी जाएगी। दूसरी जो पॉइंट है, राजनीतिक कैदियों की रिहाई, राजनीतिक जो कैदी है उनकी रिहाई, कैदियों की रिहाई, ये खास बात है। यह भी पूछते हैं, बताओ गांधी इरविन पैक्ट क्या था? तो ये जो दो तीन बातें बता रही हूं इस पे, इस पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पूछा जा रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये छोटा क्वेश्चन, बड़ा नमक सत्याग्रह तो आपके हर साल आ ही रहा है, तो वह तो आपको एकदम जेरोक्स करना ही है। एक एक लाइन जो मैंने आज बताई है वह बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको लिखनी ही है। और तीसरा क्या था? तीसरा था कि आप नमक जो है उसको उत्पादित कर सकते हो। तीसरा इसकी खास बात क्या थी? तटीय क्षेत्र जो है वहां पर नमक उत्पादन की छूट दी गई थी, नमक जो है उत्पादन की छूट। ये तीन खास बातें इस गांधी इरविन पैक्ट में थी। इसी के साथ आपसे आज्ञा लेना चाहूंगी, धन्यवाद।